Namaskar Doston, Nitya sadhana में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे कौन सा चीज़ दान करने से हमें क्या प्राप्त होता है। सर्वप्रथम कोई भी दान लाभ सोचकर नहीं करना चाहिए। यह दान कर रहे हैं तो हमें इस चीज़ की प्राप्ति होती है। दान भी अपने सामर्थ्य के अनुसार किया जाता है और जिसको आप दान दे रहे हैं उस चीज़ को उसको ज़रूरत हो, यानी ज़रूरतमंद को ही दान देना चाहिए। वही सर्वश्रेष्ठ दान माना जाता है। कोई भी भूखा हो उसे आप भोजन करा दिए, कोई भी सर्दी में कँप रहा है उसे वस्त्र दान दे दिए, गरीब को दवा बिना तड़प रहा हो उसे दवा करा दिए। दोस्तों, ऐसा दान से आपको अनंत फल की प्राप्ति होती है और ऐसे लोगों से दुआएं मिलती हैं। अगर आप किसी दुखी व्यक्ति के चेहरे पर हंसी ला दे सकते हैं तो उससे बड़ा दान कुछ नहीं है। जो व्यक्ति भोजन करने में सामर्थ्य हो उसे भोजन करा के, जिसके पास पैसे हैं उसे पैसे दान करके, जिसके पास वस्त्र हैं उसे वस्त्र दे करके उस दान का लाभ आपको नहीं मिलता है। तो दोस्तों, आप सक्षम लोगों को दान देने से आपको फल की प्राप्ति नहीं होती है। शिव पुराण के अनुसार शिव जी को या शिव जी के निमित्त जो आप दान देते हैं उससे सौ गुना होकर के आपको प्राप्त होता है। तो दोस्तों, सोमवार के दिन, अब हम आपको बता रहे हैं दोस्तों किस दिन कौन सा चीज़ दान करने से आपको फल की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, सोमवार के दिन नमक का दान करने से अगर आपको गोल वाला नमक मिल जाए, साबुत नमक, तो और भी अच्छा होगा। नमक सोमवार के दिन अगर आप दान करते हैं सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। नमक का दान सोमवार को करने से आपको धन समृद्धि बढ़ती है, आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है। अनाज का दान, शिव पुराण में बताया गया है कि माता अन्नपूर्णा शिव जी की अर्धांगिनी है। अनाज का दान करने से आपके घर में अन्न और धन की कभी कमी नहीं होती है। वस्त्र का दान, मैं फिर बता रहा हूँ, जरूरतमंद को ही वस्त्र का दान करें। वस्त्र का दान करने से व्यक्ति की उम्र बढ़ती है। अगर आप सक्षम हैं तो ज़रूरतमंद को वस्त्र जरूर दान करना चाहिए। ये दिया हुआ दान कहीं से न कहीं से कई गुना होकर के आपको मिलता है। वस्त्र दान करने से आपकी आर्थिक स्थिति हमेशा के लिए उत्तम रहती है। घी का दान, घी का दान करने से आपको बीमारियों से निजात मिलती है। अगर आप शंकर जी को घी अर्पित करते हैं तो इससे भी आपको बीमारियों में लाभ मिलता है। सोमवार के दिन या शनिवार के दिन आप तिल का दान करें, इससे शनि ग्रह से भी लाभ मिलता है और आपके जीवन में सुख समृद्धि बढ़ती है। गुड़ का दान, दोस्तों गुड़ का दान करने से आपके रिश्तों में मधुरता आती है, रिश्तों में मिठास आती है। आप सोमवार के दिन भगवान शिव को अगर गुड़ अर्पित करते हैं, इससे आपको अनंत फल की प्राप्ति होती है। तिल का दान, दोस्तों तिल का दान सोमवार को करने से आत्मविश्वास बढ़ता है, तो इसलिए तिल का दान जरूर करना चाहिए। तो दोस्तों आप कोशिश करें कि हमारा दान ज़रूरतमंद को ही मिल मिले। आपको रोज़ गाय को रोटी खिलानी चाहिए। सोमवार के दिन गाय को गुड़ के साथ अगर आप रोटी खिलाते हैं तो धन संबंधी समस्या दूर होती है और 33 कोटि देवी देवताओं की असीम कृपा आप पर बनी रहती है, क्योंकि गाय में 33 कोटि देवी देवताओं का वास होता है। ज्योतिष की माने तो जिस इंसान को दान का आनंद मिलता है, जो लोग दान करते हैं उसे जो आनंद मिलता है उसे ईश्वर की असीम कृपा प्राप्त होती है। दोस्तों ज़रूरतमंद को दान करने से आपको अद्भुत आत्मा आत्मा को सुख मिलता है। दोस्तों एक चीज़ बता दूं, धातु का दान विशेष दशाओं में करें। यह दान उसी को करें जो दान की गई चीज़ों का प्रयोग करे। धातु का दान करने से आई हुई विपत्ति टल जाती है। तो दोस्तों यह भी कुछ जानकारी थी जो हम आपको लोगों को बताए। ऐसी जानकारी ऐसी वीडियो के साथ, ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ आपसे फिर मिलेंगे। धन्यवाद।